Hello everyone, welcome again to our YouTube channel N K maths. आज की इस वीडियो में दोस्तों हम सॉल्व करने वाले हैं S S C C H S L दो हज़ार इक्कीस के टायर वन का वो पेपर जो छब्बीस मई दो हज़ार बाईस को हुआ था। ठीक है, फर्स्ट शिफ्ट का पेपर है, आप देख सकते हैं। और इससे पहले मैंने चौबीस मई का जितने भी पेपर हैं उनको सॉल्व कर दिया है। अब आप बोलेंगे कि आपने पच्चीस मई का क्यों नहीं किया, तो पच्चीस मई का हम करेंगे इसके बाद में। ठीक है, काफ़ी लोगों का कमेंट आ रहा था कि पहले आप छब्बीस मई कीजिए, छब्बीस मई कीजिए, तो हमने सोचा कि चलो भाई पहले इनकी ख्वाहिश ही पूरी कर देते हैं। ठीक है, तो इस वीडियो में हम क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं छब्बीस मई C H S L tier one दो हज़ार इक्कीस का पेपर और फर्स्ट शिफ्ट का पेपर है, आप देख सकते हैं। इससे पहले मैंने चौबीस मई का पूरा शिफ्ट कवर कर रखा है, आप देख सकते हैं। और हर एक क्वेश्चन को मैं अपने तरीके से आपको सॉल्व करके बताता हूं कि अगर मैं पेपर में बैठा होता तो कैसे सॉल्व करता और कितना टाइम देता उस पर। हालांकि इतना फास्ट भी मतलब नहीं कर देता है किसी को समझ में ना आए, फिर भी अगर किसी क्वेश्चन में आपको पार्टिकुलरली दिक्कत है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, मैं आपके कमेंट का जरूर रिप्लाई करता हूँ। ठीक है, इसके अलावा मैंने एम टी एस पूरा लगभग सॉल्व कर दिया है। एम टी एस के कुछ ही मुश्किल से पाँच या फिर I think दस शिफ्ट ऐसे हैं, टेन शिफ्ट जो मैंने सॉल्व नहीं किया है यूट्यूब पर। ठीक है, बाकी के आप देखोगे तो लगभग बीस शिफ्ट से ज़्यादा शिफ्ट मैंने सत्ताईस शिफ्ट के आसपास सत्ताईस शिफ्ट मैंने सॉल्व कर दिया है। मुझे लगता है कि बीस शिफ्ट भी अगर सॉल्व कर दिया है तो कम नहीं है। आप जाकर के जरूर से देखिए, अगर आप एम टी एस का पेपर देने जा रहे हैं तो एम टी एस का पेपर देने से पहले जो एम टी एस वाला सबसे लेटेस्ट पेपर था दो हज़ार बीस वाला, वो आप सोल्यूशन देख लें, और सी एच एस एल का तो देख ही लें। ठीक है, अभी जो सी एच एस एल वाला कर रहा हूँ ये भी देख लें। इसके अलावा आप चाहो तो जो सिलेक्शन पोस्ट फेज नाइन का है उसका भी मैंने सोल्यूशन डाल रखा है, वो भी आप देख सकते हैं। ठीक है, वो भी आपके लिए फायदेमंद है। अब देखिए, इसके अलावा मैं बात करूं आपको, अगर आप दिल्ली पुलिस का फॉर्म अप्लाई किए हुए हैं, दिल्ली पुलिस वाला, तो आपको पता होगा कि दिल्ली पुलिस में भी ट्वेंटी मैथ के क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, और ये पेपर भी एस एस सी कंडक्ट कराती है, ये भी आपको पता होगा। तो अगर आप दिल्ली पुलिस की तैयारी कर रहे हैं तो इसके लिए मैंने एक नया बैच लॉन्च किया है मैथ के लिए, ठीक है, जो कि कंप्लीट बैच है अरिथमेटिक और प्लस एडवांस का, तो आप चाहें तो उसमें ज्वाइन कर सकते हैं अरिथमेटिक प्लस एडवांस के लिए। अगर आप twenty out of twenty score करना चाहते हैं मैथ में दिल्ली पुलिस के लिए तो आप ज़रूर ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर आप फ्री का कंटेंट भी जो यूट्यूब पर जितना मैंने कराया है वो आप देखिए, वो भी कम नहीं है। लेकिन वो कब के लिए है, जब आपने सिलेबस और हर एक कॉन्सेप्ट अच्छे से पढ़ रखा है, हर एक कॉन्सेप्ट आपको क्लियर है, डीपली कॉन्सेप्ट आपने पढ़ा है, ठीक है, जितने शॉर्टकट्स हैं या फिर अच्छे कॉन्सेप्ट्स हैं वो सब आपने पढ़ रखा है, तब आपके लिए अच्छा है कि आप प्रैक्टिस करने के लिए बस प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख लो, काफ़ी है, नया क्वेश्चन करने की जरूरत नहीं है आपको। ठीक है, दिल्ली पुलिस के लिए। और अगर आपने सिलेबस अच्छे से नहीं पढ़ा हो तो आप सिलेबस पढ़ने के लिए ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। चलिए पहले क्वेश्चन से शुरू करते हैं। वीडियो में क्वेश्चन आपको बाईलिंगुअल मिलेगा, मैं पहले ही बता देता हूँ, ठीक है। और अगर इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारा group Telegram group N K maths Nandu Kumar join कर लीजिए। और अगर आप कुछ कहना चाहते हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम पर मुझे मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब क्वेश्चन शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। देखिए जो पहला क्वेश्चन है अपने पास ये है। क्वेश्चन क्या रहा है, the speed of boat is twelve kilometre per hour in still water, it goes eighteen kilometre down stream and comes back in a total time of six to six by seven hours. तो आपसे ये कह रहा है कि स्पीड बता दो स्ट्रीम की कितनी है, ठीक है। अच्छा, कभी आपने ये फॉर्मूला पढ़ा हो कि स्ट्रीम की स्पीड हम कैसे निकालते हैं, तो आप बोलोगे up stream plus down stream by two. अगर ये बात आपको पति है पता है तो पहले हमें अप स्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम का स्पीड निकालना होगा। अच्छा, आपको पता है कि जो बोट की स्पीड है वो नाइन की है, बोट की स्पीड क्या है, सॉरी ट्वेल्व की है, ट्वेल्व किलोमीटर पर आवर की, ठीक है। और धारा की दिशा में वो अट्ठारह किलोमीटर जाता है, उधर से वापस भी आता है, ये बात आप समझिए। तो हम ये बोल रहे हैं कि देखो भाई अट्ठारह की स्पीड से अट्ठारह किलोमीटर जाता है, जाने की कंडीशन में इसका जो स्पीड होगा वो अप स्ट्रीम का स्पीड होगा। और अप स्ट्रीम आप कैसे लिखते हो, अप स्ट्रीम लिखते हो बोट का स्पीड यानी कि बारह और प्लस स्ट्रीम यानी कि धारा की स्पीड, मान लो हमने एक्स लिख दिया तो बारह प्लस एक्स, ये अप स्ट्रीम होगा, सॉरी ये डाउन स्ट्रीम होगा, और अप स्ट्रीम क्या होगा ट्वेल्व माइनस एक्स, ठीक है। तो यहाँ पर आप लिख दोगे कि देखो अट्ठारह किलोमीटर चल के गया ये, तो मान लो हम ये मान के चलते हैं कि डाउन स्ट्रीम में गया होगा, तो स्पीड इसका यू, आ, कितना होगा, एक्स होगा ना, यहाँ पे स्पीड इसका होगा एक्स और प्लस ट्वेल्व, ठीक है, और प्लस अट्ठारह किलोमीटर चल के आया होगा तो स्पीड होगा ट्वेल्व माइनस का एक्स है। और ओवरऑल ये कितना टाइम लिया है, सात छः के बयालीस और छः अड़तालीस बटा सात घंटा। अब यहाँ से आपको एक्स का मान निकालना है, तो बेटर होगा कि हम ऑप्शन लगा लें यहाँ से बिना सॉल्व किए। अगर ऑप्शन आपको यूज किया करना है तो देखो ऐसा ऑप्शन यूज कर लो जिसमें काटने के बाद नीचे सेवन चाहिए ना, तो नीचे सेवन बच जाए काटने पीटने के बाद, ठीक है। अब देखो अगर आप छः यूज करते हो तो ये कितना बनेगा, बारह और छः अट्ठारह और बारह में से छः जाएगा छः, ये दोनों ही पूरा पूरा कट जाएगा। यहाँ पे अट्ठारह बन रहा है और ये छः बन रहा है, तो ये इंटीजर वैल्यू देगा, लेकिन हमें तो यहाँ फ्रैक्शनल वैल्यू चाहिए, तो ये तो गलत हो गया। छः नाइन को अगर आप यूज करोगे तो देखो अट्ठारह और बटा बारह और नौ कितना बनेगा, इक्कीस, और प्लस ये अट्ठारह बटा बारह में से नौ जाएगा तो तीन। देखो यहाँ इक्कीस आ रहा है यानी कि सेवन बच जाएगा नीचे, क्योंकि अट्ठारह से सेवन कटेगा नहीं, तो ये पॉसिबिलिटी है आंसर की। आठ अगर रखो तो बारह और आठ बीस, नीचे सात नहीं बन रहा है, सात रखो तो बारह और सात उन्नीस, उन्नीस से तो कटेगा ही नहीं, ठीक है। तो इसमें हंड्रेड परसेंट पॉसिबिलिटी है कि ऑप्शन बी हो, बाकी आप चाहो तो इसे सॉल्व कर लेना। अगला सवाल देखिए कह रहा है कि the price of an article is raised by, mic को जरा मुझे बिल्कुल पास रखने दो क्योंकि काफ़ी लोगों के कमेंट में देख रहा हूँ आप लोग बोल रहे हो कि साउंड अच्छी नहीं आ रही है या फिर साउंड बहुत स्लो है, तो इस बार मैं अपने मुंह के पास ही एक हाथ से पकड़ के रख रहा हूँ माइक को, ताकि आपको साउंड को लेकर के कोई इशू ना आए, ठीक है। चलिए, हाँ तो क्या कह रहा था, देखो एक वस्तु के मूल्य में पैंतालीस परसेंट की क्या की गई है, वृद्धि की गई है। इसके बाद पंद्रह परसेंट की दो डिस्काउंट भी दिया गया है, तो अब बताना है ओवरऑल उसकी वृद्धि कितनी होगी, ठीक है। ऑप्शन देख के आप बात तो समझ ही गए होंगे कि कैलकुलेशन काफ़ी ज़्यादा है। हालांकि इसमें ये हम काम कर सकते हैं कि देखो पहले पैंतालीस परसेंट वृद्धि की गई, तो पैंतालीस परसेंट का मतलब कितना हुआ, तो आप बोलोगे देखो नौ पच्चीस पैंतालीस और बीस पच्चीस सौ, यानी कि नौ बटा बीस। फिर पंद्रह परसेंट का मतलब होता है तीन पच्चीस पंद्रह और बीस पच्चीस सौ। अब देखो आप पहले क्या चेंज हुआ, तो आप बोलोगे कि ये इंक्रीज है, यानी कि अगर वैल्यू पहले ट्वेंटी था तो बाद में ट्वेंटी नाइन हो जाएगा इंक्रीज होकर के। दूसरी बार यहाँ पे क्या दिया गया है, डिस्काउंट दिया गया है, यानी कि आप माइनस करोगे। अगर ओरिजिनल प्राइस ट्वेंटी था तो उसमें तीन आप डिस्काउंट दे दोगे तो ये ट्वेंटी से कितना रह जाएगा, सत्रह रह जाएगा, और यहाँ भी ट्वेंटी से रह जाएगा सत्रह। तो ओवरऑल कैलकुलेशन बढ़ रहा है और कुछ नहीं, इनको मल्टीप्लाई कर लो तो आप बोलोगे कि देखो दो का क्यूब बन जाएगा आठ, यानी कि ये वैल्यू तो आठ हज़ार आ गया, और ये कितना आ गया, आप सत्रह का स्क्वायर होता है टू एट नाइन, इसको आप ट्वेंटी नाइन से मल्टीप्लाई कर लो, ठीक है। तो ये नौ निम इक्यासी और आठ निम बहत्तर और आठ अस्सी और फिर नौ दूना अट्ठारह और आठ छब्बीस, और ये नौ दूना अट्ठारह, आठ दूना सोलह और एक सत्रह, दो दूना चार और एक पाँच, तो ये एक आठ सात छः तेरह और पाँच दो सात और एक आठ आ गया, यानी कि ये आठ तीन आठ एक आ गया। देखो अगर आप ये तरीका नहीं लगाने चाहते तो आप ये फॉर्मूला भी लगा सकते हो, ए प्लस बी और ए बी बाई हंड्रेड वाला, जिसमें ए प्लस माइनस में चलता है, लेकिन ये दो दो बार आपको अप्लाई करना पड़ सकता है और मुझे लगता है कि उससे ज़्यादा कम कैलकुलेशन इसमें पड़ेगा। अब देखो आप देख लो यहाँ से कितना का इसमें प्रॉफिट हो रहा है। आठ हज़ार की वस्तु अगर आप आठ हज़ार तीन सौ इक्यासी में बेचोगे तो जो आपका प्रॉफिट बनेगा वो तीन सौ इक्यासी रुपये का बनेगा, कितने पे, आठ हज़ार पे और इंटू का हंड्रेड। तो ये दो जीरो से दो जीरो और आठ से आप इसको डिवाइड कर लो तो कितनी बार में कटेगा ये देखो आठ चौके बत्तीस, यानी चार से शुरू होगा, ये बात तो फिक्स है, ठीक है। अच्छा चार से शुरू होगा और ये प्लस में आ रहा है, यानी कि यहाँ पर क्या होगा, वृद्धि होगा, इंक्रीज होगा, ये भी बात समझ रहे हैं। तो आप ऑप्शन में अब देखो कि यहाँ से देखो चार से तो ये शुरू नहीं हो रहा है, ये नहीं शुरू हो रहा है, ये हो तो रहा है लेकिन यहाँ पर कमी है, यहाँ पर क्या है, डिक्रीज दिया गया है, तो डिक्रीज दिया गया है तो ये भी आंसर नहीं होगा, यानी कि ऑप्शन ए सही हो गया। बाकी आप चाहो तो पूरा सॉल्व कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अगला सवाल देखो, पूरा हमेशा सॉल्व करने के चक्कर में ना पड़ो, जहां पर ऑप्शन से बात ना बन पाए ना वहां पर आप सॉल्व करो। देखो सिलेबस तो बहुत लोग पढ़ रखे हैं, लेकिन ये गारंटी नहीं है कि हर एक लोग जाकर सिलेक्शन ले ही लेते हैं या अच्छा स्कोर कर ही जाते हैं।
अच्छा स्कोर करने के लिए आपके सिलेबस भी कंप्लीट होने चाहिए, साथ में कॉन्सेप्ट्स भी क्लियर होने चाहिए और ये भी आपको पता रहना चाहिए कि during the exam, exam hall में आपको क्या क्या करना है और किस टाइप के क्वेश्चन को आपको ऑप्शन के थ्रू लेके जाना है, किस टाइप के क्वेश्चन को आपको पूरा सॉल्व करना है, किस टाइप के क्वेश्चन में आपको डिजिटल सम यूज करना है, कहाँ पे आपको यूनिट डिजिट लगानी है, कहाँ पे लास्ट टू डिजिट लगानी है, कहाँ डिविजिबिलिटी रूल यूज करना है, ये सब आपको पता होना चाहिए। तब जाकर के परफेक्ट तरीके से आप बहुत फास्ट करोगे और बिल्कुल परफेक्टली आप क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे टाइम से पहले पहले। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है आपको ये देखिए, कह रहा है कि X salary is increased by twenty percent and then decreased by twenty percent, what is the change in salary. यानी कि बीस परसेंट बढ़ाया गया और बीस परसेंट घटा दिया गया। ये सबको पता होगा, फोर परसेंट का डिक्रीज आ जाएगा। आप ये फॉर्मूला लगा दो, प्लस का बीस फिर माइनस का बीस और फिर प्लस माइनस बीस का स्क्वायर बाई सौ, ये होता है ना। तो ये तो कट जाएगा, बीस का स्क्वायर ये आ जाएगा चार सौ बटा सौ, ये प्लस में फोर आ रहा है यानी कि फोर परसेंट क्या हो गया, वृद्धि हो गया। प्लस में फोर आ रहा है या माइनस में, यहाँ माइनस होगा, sorry this is not plus, this is minus. ठीक है, तो ये माइनस का फोर परसेंट आएगा यानी कि चार प्रतिशत की कमी आएगी। अगला सवाल देखिए यहाँ पर ये कह रहा है कि in a triangle A B C and P Q R are both isosceles triangles. देखो दो ट्रायंगल्स हैं आपके पास, ए बी सी और पी क्यू आर, दोनों ही आइसोसेलेस हैं यानी जिनका दो साइड सेम होता है। आपको साइड्स के नेम भी दे रखे हैं। आगे कह रहा है कि if also A B equal to P Q, B C equal to Q R and angle B equal to fifty degree, then angle R is what. आपको आर का बताना है वैल्यू क्या आएगा। ठीक है, अब देखो अगर सभी चीज़ें बराबर ही दे दिया तो इससे आसान आपको क्या चाहिए, दोनों ही कॉन्ग्रुएंट हो गए और एंगल भी अगर बी फिफ्टी डिग्री है। देखो पहले मैं डायग्राम बना देता हूँ जिससे आपको ज़्यादा क्लियरिटी मिल जाए। ठीक है, पहला ट्रायंगल था अपने पास ए बी सी, दूसरा है आपके पास P Q and R. A B C में देखो जो ए बी है वो ए सी के बराबर है और पी क्यू आर में पी क्यू जो है that is equal to P R. आपको ये भी दिया है कि जो ए बी है वो पी क्यू के बराबर है, यानी कि A B is also equal to P Q, यानी कि आप क्या होगा कि फिर इसका मतलब ए सी भी पी आर के बराबर हो गया क्योंकि ये दोनों भी तो इक्वल हैं। एंड एट लास्ट आपको ये भी दिया गया है B C is equal to Q R. अब देखो बी सी भी क्यू आर के बराबर हो गया, तो ओवरऑल इनके जो कॉरेस्पॉन्डेंस साइड्स हैं वो सेम हो गए, संगत भुजाएं बराबर हो गई। तो ऐसे केस में आप बोलोगे एस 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 से, यानी कि साइड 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 से दोनों ट्रायंगल क्या हो गए, कॉन्ग्रुएंट हो गए, और दोनों ही कॉन्ग्रुएंट हो गए यानी कि सर्वांगसम हो गए। तो आप ये बोलोगे कि एंगल ए पी के बराबर होगा, एक मिनट, ये इसके बराबर था। देखो बी सी जो है वो तो ये तो इसके बराबर होगा ही, ठीक है। और एंगल बी जो है वो किसके बराबर होगा, क्यू के बराबर होगा, और जो सी है वो आर के बराबर होगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब आप बोलो कि देखो जो बी है अपने पास वो फिफ्टी डिग्री है, तो क्यू भी क्या होगा, फिफ्टी डिग्री होगा। और अगर ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है तो ये एंगल भी कितना होगा, फिफ्टी डिग्री होगा आपका, क्योंकि किसी भी ट्रायंगल में जब दो साइड सेम होते हैं तो उनके सामने के एंगल्स भी सेम हो जाते हैं। तो अगर ये एंगल फिफ्टी है तो ये भी एंगल फिफ्टी होगा, because ये दोनों जो साइड्स हैं वो क्या है, सेम है। तो इसका आंसर क्या आएगा दोस्त, फिफ्टी डिग्री। अब अगला क्वेश्चन देखो, रेशियो का एक छोटा सा सवाल है, कह रहा है कि पी क्यू का रेशियो आपको गिवन है, क्यू आर का रेशियो गिवन है, P plus Q, Q plus R और आर प्लस पी की वैल्यू आपको बतानी है कि क्या होगी, ठीक है। अच्छा एक बात समझो आप, <clears throat> सबसे पहले तो आपको मर्ज करना होगा, यहाँ पर आपको ये देखना होगा कि P ratio Q ratio R क्या बनेगा। तो आप बोलोगे कि P इसमें टेन है और देखो Q यहाँ पर इलेवन है और Q इसमें भी इलेवन है, तो कोई मेहनत ही नहीं करना, फिर तो दोनों में Q same है, तो हम डायरेक्टली लिख सकते हैं वैल्यू कि P के जगह पे टेन लिख दो, Q के जगह पे इलेवन लिख दो और R के जगह पे ट्वेल्व लिख दो। अब आपसे पहला P plus Q पूछ रहा है, यानी कि ten plus eleven, this one is twenty one, ठीक है। अच्छा देखो पहला ट्वेंटी वन एक ही ऑप्शन में है तो आगे जाने की जरूरत ही नहीं है। अगर किसी और ऑप्शन में ट्वेंटी वन रहता, अब आप कहोगे कि ये ऐड करने के बाद लास्ट में कट भी तो सकता है, माना कि ट्वेंटी वन कट सकता है, लेकिन ट्वेंटी वन काट के आप क्या ला सकते हो, थ्री या सेवन ला सकते हो, because twenty one is the multiple of three and seven. और किसी भी ऑप्शन में थ्री और सेवन आपको गिवन नहीं है, पहले देख लो किसी भी ऑप्शन में नहीं है, तो हम डायरेक्ट यहीं से आंसर लगा देंगे, ज़्यादा दिमाग चलाने की जरूरत क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन एवरेज का है, आप देखो कह रहा है कि the average weight of fifteen athletes and three trainers is sixty K G, ठीक है, यानी कि पंद्रह एथलीट्स हैं और आपके तीन ट्रेनर्स हैं, सबका मिला करके जो एवरेज है पूरे ग्रुप का वो सिक्सटी है। अब ये कह रहा है कि when four athletes of average weight sixty three K G are included in the group, what is the average weight of the group. देखो अब ये कह रहा है कि चार ऐसे लोगों को शामिल किया जाता है जिनका एवरेज वेट सिक्सटी थ्री है, तो नया जो एवरेज वेट होगा वो क्या होगा। सबसे पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहता हूं कि देखो जो पहले से एवरेज वेट था वो क्या था, सिक्सटी था, तो जो आने वाले थे दोस्त जिनको आ करके मिलना था वो सिक्सटी के जी ही लेकर के आते। मैंने कई बार पढ़ा रखा है, अपने पेड कोर्सेज में भी पढ़ा रखा है और फ्री में भी आपको बताया हुआ है कि एवरेज यानी कि सबको इक्वल ले लो, और जितना एवरेज होता है अगर उसके बराबर कोई वैल्यू लेके आता है ग्रुप में या, या ग्रुप से चला जाए बराबर वैल्यू लेके एवरेज के, तो आपके ओल्ड एवरेज पे कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता है। आपका ओल्ड एवरेज कम या ज़्यादा कब होगा, जब ग्रुप में शामिल होने वाला या ग्रुप से निकलने वाला एवरेज से कम या ज़्यादा वैल्यू लेकर के आया जाए।
<clears throat> ठीक है, अब देखो जो आ रहे हैं वो सिक्सटी थ्री के जी वाले आ रहे हैं। एवरेज था सिक्सटी तो इनको सिक्सटी ही लेके आना था, लेकिन ये तीन के जी ज़्यादा लेके आ रहे हैं। और ऐसे कितने लोग हैं, तो आप बोलो कि देखो ऐसे चार लोग हैं, यानी कि ओवरऑल चार तिया ये बारह के जी ज़्यादा लेके आ रहे हैं। तो ये जो बारह है ये एवरेज को बढ़ा देगा, लेकिन पूरी तरह से एवरेज बारह नहीं बढ़ेगा, ये सब में बराबर बराबर बढ़ेगा। ठीक है, तो आप देख लो कितने लोग हैं, ऐसे लोग कितने हो गए टोटल। तो आप बोलोगे कि देखो जो टोटल लोग हैं, पहले से पंद्रह एथलीट्स थे, तीन प्रशिक्षक थे, यानी कि कितने थे, पंद्रह और तीन अट्ठारह थे, और चार और आ गए, यानी कि अट्ठारह और चार बाईस लोग और आ गए। तो ये जो बारह बढ़ना है ना, ये बारह जो बढ़ना है ये बाईस लोगों में बराबर बराबर बढ़ाया जाएगा। तो कितना कितना बढ़ेगा, बारह और बटा बाईस। आप इसको दो से काट लो तो आप काटोगे छः और बटा ग्यारह, तो छः बटा ग्यारह, ग्यारह पचे पचपन, जीरो पॉइंट फाइव करीब करीब ही आ रहा है, जीरो पॉइंट फाइव करीब करीब आ रहा है। तो ये कितना आंसर होगा, जीरो पॉइंट फाइव और उसके आगे भी कुछ आएगा, तो ये सिक्सटी और प्लस जीरो पॉइंट फाइव और फिर समथिंग आएगा, यानी कि ये सिक्सटी पॉइंट फाइव और समथिंग आएगा। तो राउंड ऑफ करना है आपको, पूर्णांकित करना है, तो ये लगभग लगभग सिक्सटी वन के जी बन जाएगा। यानी कि ये आप ये मत सोचना कि ये सिक्सटी क्यों नहीं बन रहा है भाई, तो सिक्सटी से ऊपर होगा एवरेज, ये तो हम जानते ही हैं, क्योंकि जो एवरेज में शामिल हो रहे हैं, यहाँ पर जो ग्रुप में शामिल हो रहे हैं वो एवरेज से ज़्यादा वैल्यू लेके आ रहे हैं। तो सिक्सटी तो नहीं हो सकता आंसर, क्योंकि सिक्सटी पहले से ही एवरेज है, तो जो भी आंसर होगा वो सिक्सटी के ऊपर ही होगा। तो सिक्सटी पॉइंट फाइव और समथिंग को हमने राउंड ऑफ करके सिक्सटी वन बना दिया। ठीक है, अब अगला सवाल देखिए क्या रहा है यहाँ पर आपको, दस सेंटीमीटर भुजा वाला एक घन से काटे जा सकने सकने वाले सॉरी काटे जा सकने वाले सबसे बड़े लंबवृत्तीय शंकु का आयतन बताइए। तो पहले मैं एक घन बना लेता हूँ। चलिए देखिए मैं फिगर पहले ड्रॉ कर लेता हूँ। देखो एक तो आपके पास घन है, तो मैं टू डी में आपको बता देता हूँ। मान लो इस टाइप का आपका क्यूब है, इसके अंदर बनाना है एक शंकु। मान लो मैंने यहाँ से देखो, अगर सबसे बड़ा साइज वाला शंकु बनाना है तो आपको ऐसे ही बनाना पड़ेगा इस टाइप से। ये मैंने शंकु बना दिया, कुछ ऐसा बनेगा शंकु आपका जो काटोगे आप। ठीक है, अब इस शंकु का पूछ रहा है आपसे वॉल्यूम, यानी कि वॉल्यूम ऑफ the cone. अच्छा अब देखो, अगर ये जो क्यूब था उसका एज था टेन, यानी कि साइड टेन था, तो क्या मैं ये बोल सकता हूँ कि ये जो क्यूब मैंने अंदर कोन बनाया है इसकी जो हाइट होगी और जो इसका डायमीटर होगा बेस का वो भी टेन होगा। तो आप ये तो बात बोल ही दो कि देखो हाइट जो है एच वो टेन हो गया और डायमीटर टेन है, तो रेडियस कितना हो गया फाइव। अब इसका वॉल्यूम लिख दो, जो शंकु होता है उसका वॉल्यूम होता है one by three into pi r square h, तो आप बोलोगे this is one by three pi r square यानी कि फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव एच यानी कि टेन। तो ये कितना आ गया आपका ढाई सौ पाई और अपॉन थ्री। तो ऑप्शन फर्स्ट जो है वो सही आंसर है। आगे देखिए अगला क्वेश्चन ये कह रहा है कि Mona and Sona together can finish a typing work in eighteen days and Sona alone can finish in twenty four days. तो मोना कितने दिन में लेगी? ये अब होमवर्क हो गया आपके लिए, क्योंकि ये बहुत बड़ा सवाल नहीं है। अगला सवाल कह रहा है कि दो अंकों की कितनी संख्याएं हैं जो तीन या पाँच से विभाज्य होंगी।
यानी कि आपको बताना है how many two digit numbers are divisible by three और फाइव। देखो ये थोड़ा अच्छा सवाल लगा। अब देखो पहले टू डिजिट नंबर चाहिए, यानी कि आपको चाहिए टेन से लेकर के और नाइन्टी नाइन तक का। तो देखो मैं बात कर लेता हूँ वन से लेके और नाइन्टी नाइन तक में। देखो वन से लेके और नाइन्टी नाइन में मैं ये पूछूं कि थ्री से डिविजिबल कितने नंबर हैं, तो आप बोलोगे थ्री से डिवाइड कर दो, तैंतीस या निन्यानवे, थर्टी थ्री टाइम्स कट जाएगा। यानी कि तीन से कटने वाले तैंतीस ऐसी संख्याएं हैं जो तीन से कट जाएंगी, लेकिन एक से लेकर निन्यानवे तक। और हमें जो निकालना था बेसिकली वो तो हमें दस से निन्यानवे तक निकालना है ना, हमें टू डिजिट्स का नंबर चाहिए, एक से लेकर और नौ तक का तो चाहिए ही नहीं। तो आप बोलोगे जो हमने थर्टी थ्री लिया है वो तो एक से निन्यानवे तक ले लिया है, तो मैं बोलूँगा कि देखो टेन से पहले पहले जितने भी डिजिट्स, जितने भी नंबर्स हैं जो थ्री से डिवाइड हो रहे हैं उनको आप हटा लो इसमें से। तो आप बोलोगे कि तीन से कटने वाले तीन संख्याएं हैं, थ्री थ्री या नाइन, नाइन तक तीन संख्याएं मिलेगी जो तीन से कटेंगी, तो उनको हम माइनस कर देते हैं। यानी कि थर्टी ऐसे नंबर्स हैं टेन और ट्वेंटी नाइन्टी नाइन तक, टेन से लेकर के नाइन्टी नाइन तक थर्टी ऐसे नंबर हैं जो थ्री से डिवाइड हो जाएंगे। बाकी ऐसे ही मैं बात करूं फाइव की, ध्यान से समझना। देखो अगर मैं निन्यानवे तक की बात करूं पाँच से कटने वाला, तो लास्ट उन्नीस पीछे पचानवे कटेगा, नाइनटीन फाइव जा नाइन्टी फाइव, यानी कि नाइनटीन ऐसी संख्याएं हैं जो फाइव से डिवाइड हो जाएंगी। कहाँ से? From first to ninety nine. Okay, but हमें पता है कि हमें तो टू डिजिट्स का नंबर चाहिए, we don't need single digit number. ठीक है, तो अगर हमें सिंगल डिजिट का नंबर नहीं चाहिए तो हम पाँच को तो नहीं लेंगे ना, यानी कि दस से पहले पाँच से डिवाइड होने वाले जो भी संख्याएं होंगी या नंबर्स होंगे उनको हमें माइनस करना होगा उनकी संख्या को। तो आप बोलोगे कि देखो इस उन्नीस में पाँच के टेबल में एक फाइव ही ऐसा आता है जो सिंगल डिजिट का है, तो हम इसको माइनस कर देते वन, दस से पहले पाँच ही तो है कटेगा, इसको माइनस कर दो तो अट्ठारह। अब ये देखो तीन से और पाँच से कटने वाली संख्याएं हैं, लेकिन एक बात समझना, जो हमने लिखा है तीन और पाँच से कटने वाली संख्याएं, इसमें वो संख्याएं भी शामिल हैं जो फिफ्टीन से डिवाइड होती हैं। और आपको पता है कि फिफ्टीन थ्री से भी डिवाइड होगा और फाइव से भी डिवाइड होगा, और हमें तो एक ही बार काउंट करना है ना, ऐसा नहीं है कि एक ही नंबर को हम दो बार काउंट कर देंगे। तो हमें फिफ्टीन से डिवाइड होने वाली जितनी भी संख्याएं हैं उनको एक बार माइनस करना होगा। तो आप बताओ फिफ्टीन से डिवाइड होने वाली कितनी संख्याएं मिलेगी नाइन्टी नाइन तक, तो आप पंद्रह से डिवाइड कर दो, पंद्रह छक्के नब्बे, लगभग छः संख्याएं मिलेंगी। और ये ऑलरेडी टू डिजिट का है तो सिंगल डिजिट बनने की जरूरत नहीं, तो इसमें से छः को माइनस कर दो तो ये ओवरऑल फोर्टी टू आएगा। इनको ऐड करोगे तो कितना आ जाएगा आपका फोर्टी एट और माइनस का सिक्स, फोर्टी टू। तो आशा करता हूँ कि आप बात समझ पाए होंगे। बाकी आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करके जाना और साथ में कमेंट भी करके जाना। शेयर तो आखिर करते नहीं हो, इसीलिए मैं बोलता भी नहीं हूँ कि आप शेयर करोगे। ठीक है, देखो अगला क्वेश्चन ये है अलजेब्रा का, आपको ये दिया गया है, मैं इजीली इसको साफ साफ लिख देता हूँ। X square upon y square plus y square upon x square, this is equal to seven, and we have to find x cube upon y cube plus y cube upon x cube. देखो एक्चुअली में ये दिया गया है इस तरीके से, जो आपको देख के शायद ना समझ आए, तो आप एक बात करो, आप इसको ऐसे समझ लो कि ये जो गिवन है देखो x by Y को मैं मान लेता हूं कि जो x by Y है इसको मैं मान लेता हूं कि ये है अपना मान लो k, ठीक है। तो आप बोलोगे कि जो y by x होगा बेसिकली ये कितना हो जाएगा, वन बाई के हो जाएगा, यही होगा ना। तो देखो इसके लिए तो आप लिखोगे कि ये बेसिकली x by Y है तो ये k का स्क्वायर बन गया, और जो y square by x square है ये बनेगा one by k square and this is given that seven. और आपको ये क्यूब वाला निकालना है, यानी कि k cube और plus one by k cube निकालना है। अब तो बात आप समझिए होगी कि कैसे निकलेगा। पहले आप इसको यहाँ से आप k और प्लस वन बाई के की वैल्यू निकालो, तो कैसे निकालोगे, इसमें प्लस टू एड कर दो और स्क्वायर रूट ले लो, यानी कि थ्री आ जाएगा, और यही थ्री यहाँ पर पुट कर दो। अब क्यूब का कैसे वैल्यू निकलता है, देखो x cube plus one by x cube निकालना है, तो आप इसको निकालते हो k का क्यूब और माइनस थ्री के करके, तो यहाँ लिख के दो, इसकी वैल्यू थ्री आ गई, तो आप बोलोगे थ्री का क्यूब और माइनस तीन तीन नौ, यानी कि ये कितना आ जाएगा अट्ठारह। ये तो याद किया हुआ वैल्यू है, बहुत बार रिपीट हो चुका है, बस पूछा है दूसरे तरीके से। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि the average marks scored by a student in four subjects is seventy five. चार अलग अलग सब्जेक्ट में वो seventy five seventy five seventy five score करता है। But when the marks of English are added to it, जब इंग्लिश का मार्क्स ऐड किया गया ओवरऑल जो एवरेज बन गया वो सेवेंटी बन गया, तो बताओ इंग्लिश में कितना स्कोर किया था। अभी इसी के जैसा एक क्वेश्चन मैंने बताया था जिसमें ग्रुप में कोई शामिल हो रहा था। आप बताओ जो पहले से एवरेज था वो सेवेंटी फाइव था, लेकिन जो मिलाया गया उसमें वो तो सेवेंटी बन गया मिलाने के बाद, ठीक है। अगर पहले से एवरेज पिछहत्तर था तो जो आता वो भी पिछहत्तर लेके आता तो कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन उसके आने से एवरेज पाँच कम हो गया, और कितने लोगों का पाँच कम हुआ, तो आप बोलोगे कि पहले से चार सब्जेक्ट थे, अब इंग्लिश भी आ गया तो पांच सब्जेक्ट हो गए, तो पांच सब्जेक्ट में पाँच पाँच यानी कि ओवरऑल पच्चीस की कमी आ गई। तो पच्चीस की कमी कब आएगी, जब वो ओरिजिनल एवरेज से पच्चीस कम लेके आएगा। ओरिजिनल एवरेज तो सेवेंटी फाइव था, इसमें से पच्चीस कम लाएगा तो कितना बनेगा फिफ्टी। बाकी आप एवरेज क्या इसमें फॉर्मूला भी वो लगा सकते हैं कि पहले से सेवेंटी फाइव था, इसके आने से एवरेज कम हुआ तो माइनस कर दो, कितना कम हुआ एवरेज फाइव, और कितने सब्जेक्ट्स का फाइव सब्जेक्ट का, तो भी फिफ्टी आ जाएगा। अगला सवाल है इसमें से कौन सबसे बड़ा है, तो आप तो समझ पाओगे ये कितना आएगा zero point six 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 आएगा, और ये जीरो पॉइंट सिक्स टू है तो ये तो बड़ा होगा नहीं, और ये पाँच अट्ठे चालीस जीरो पॉइंट एट आ गया, और ये जीरो पॉइंट फाइव ही है, इस दोनों में ये सबसे बड़ा है। अगला सवाल कह रहा है कि the surface area of a solid hemisphere is this, find the volume. अच्छा, सरफेस एरिया हेमीस्फीयर का क्या होता है, तो आप बोलोगे कि ये होता है, देखो टोटल सरफेस एरिया, हेमीस्फीयर का टोटल सरफेस एरिया होता है three three pi r square, तो आप बोलोगे this is three pi r square, और ये किसके बराबर है वन सिक्स सिक्स थ्री two के। तो आपसे कह रहे हैं वॉल्यूम, वॉल्यूम्स यानी कि फोर बाई थ्री और पाई आर क्यूब आपको निकालना है, ठीक है। तो एक काम तो आप वो कर सकते हो कि इलेवन का मल्टीपल ढूंढ सकते हो, क्योंकि पाई यहाँ पर गिवन नहीं है, और ये भी नहीं है कि पाई की वैल्यू हमें थ्री पॉइंट वन फोर लेना है, आपको दिया गया है कि ट्वेंटी टू बाई सेवन लेना है। तो आप एक बार चेक कर लो, देखो ये पाँच और एक छः बन रहा है, छः और तीन नौ, ठीक है, और ये हो गया चार दो छः, और दो आठ, ये तो नहीं कटा ना। हमें इलेवन का डिविजिबिलिटी रूल चेक करना है इलेवन से कि कौन सा डिवाइड होता है। तो ये हो गया वन, वन और थ्री कितना हो गया फोर, और ये चार दो छः दो आठ, ये भी नहीं डिवाइड हुआ। ये देखो पाँच और एक छः, छः और तीन नौ, और ये पाँच और दो सात दो नौ, ये डिवाइड हो रहा है। इसको चेक कर लो, एक और तीन कितना हो गया चार, और ये हो गया पाँच और दो सात, ये भी डिवाइड नहीं हो रहा है। तो इलेवन से बस एक ही ऑप्शन डिवाइड हो रहा है, तो यही आंसर हो जाएगा। अगर ऐसा नहीं होता तो हम आगे सॉल्व करते हैं। इलेवन से मैंने क्यों चेक किया, क्योंकि इसमें पाई है और हमें पता है कि ये पाई कटेगा नहीं, तो बाईस बटा सात जो रहेगा इसका ये इलेवन कहीं भी नहीं जा रहा, तो इलेवन का मल्टीपल ही आंसर आएगा। ठीक है, देखो अगर आपको तरीके पसंद आ रहे हैं तो ज़रूर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप नए व्यूवर्स हैं तो, और अगर पुराने हैं तो लाइक और कमेंट करके जाइए और शेयर भी कर दीजिए जहां तक पॉसिबल हो। Okay, this one is the next question. Question ये कह रहा है कि after allowing fifteen percent discount a dealer wishes to sell a machine for rate this, at what price must the machine be mark, यानी कि मशीन पे क्या मार्क लिखा गया था, कितना मार्क प्राइस था। ठीक है, अब देखो एक बात समझो, फिफ्टीन परसेंट डिस्काउंट दे रहा है, ठीक है, उसके बाद वो इतना में बेच रहा है, तो बताओ मार्क प्राइस क्या होगा। सीधी सी बात है, कोई भी बता देगा कि देखो इसका उल्टा कॉन्सेप्ट इस पे लगा दो, डिस्काउंट देने के बाद जो प्राइस है वो one two two seven double zero है, और इंटू का सौ बाई डिस्काउंट था कितने का, फिफ्टीन परसेंट का, तो नीचे एटी फाइव रह जाएगा। आप काट लो ये सत्रह पच्चीस पिचासी और पाँच से इसको काट लो तो ये कितनी बार में कट जाएगा, देखो पाँच दूना दस, दो और दो तो पाँच चौके बीस, पाँच पच्चीस पच्चीस और पाँच चौके बीस और जीरो, यानी कि ओवरऑल आ गया two four five four zero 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 by seventeen. Seventeen से डिवाइड कर दो तो सेवनटीन एक बार में और सात पाँच तो सत्रह चौके अड़सठ, तो बचेगा छः, ठीक है, छः चार तो सत्रह तिया इक्यावन, यानी कि सत्रह तिया इक्यावन नहीं, फिर से सत्रह चौके अड़सठ कट जाएगा क्या, देखो सत्रह चौ सत्रह एक बार में तो बचा आपका कितना सात और पाँच, सत्रह चौके अड़सठ, पाँच दो सात, बिल्कुल फिर से सत्रह चौके अड़सठ कट रहा है, तो वन डबल फोर से आंसर शुरू होगा और वन डबल फोर किस में है, केवल ऑप्शन फर्स्ट में है, तो बाकी सबको कभी भी देखने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी आपको। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि एक त्रिभुज में बी जो है वो समकोण है और टेन की वैल्यू दी हुई है, तो ये निकाल लोगे। अच्छा बताओ, अगर टेन ए का मान दिया गया है तो आप ये बोलोगे कि बी तो समकोण ही है, यानी कि बी तो नाइन्टी डिग्री है, बचा एंगल सी और एंगल ए। अब देखो टेन में ए की वैल्यू दिया है वन बाई रूट थ्री और one by root three tan में थर्टी डिग्री पे होता है, यानी कि ए हो गया थर्टी डिग्री, तो सी कितना होगा सिक्सटी डिग्री, क्योंकि त्रिभुज में तीनों कोनों का मान एक सौ अस्सी होता है। जब ये नाइन्टी हो गया, एक थर्टी हो गया, तो एक सिक्सटी ही बनेगा। अब वैल्यू निकाल लो, आपको साइन ए बताना है और ए है थर्टी डिग्री, तो sine thirty one by two होता है। कॉस सी, सी यानी कि सिक्सटी, तो कॉस सिक्सटी भी वन बाई टू ही होता है, प्लस कॉस ए यानी कि ये root three by cos thirty root three by two और ये भी रूट थ्री बाई टू, तो ये आ गया वन बाई फोर और ये आ गया थ्री बाई फोर, यानी कि चार बटा चार वैल्यू वन आ गया। ठीक है, आगे बढ़ जाएं। ये आया क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, कह रहा है कि a dealer profess to sell his goods at cost price but Usage nineteen nine nine hundred है, nine hundred gram weight for a kilogram, यानी कि एक किलोग्राम के बदले वो नौ सौ ग्राम यूज करता है, तो उसका प्रॉफिट बताना है। ठीक है, देखो सीधी सी भाषा में, और इसमें कई बार लोग गलती कर जाते हैं। ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ कि देखो अगर वो एक हज़ार ग्राम खरीद के लाता है तो वो कहता है कि देखो भाई हम अपने सी पी पर ही बेचेंगे, यानी कि वो कह रहा है कि हमने एक हज़ार का खरीदा है तो एक हज़ार का ही मैं बेचूंगा, मैं आपसे प्रॉफिट नहीं ले रहा। लेकिन एक्चुअली में वो नौ सौ ग्राम दे देता है। अगर वो नौ सौ ग्राम दे देता है तो देखो वो कितने का फ़ायदा उठा लेता है, तो आप बोलोगे सौ का फ़ायदा उठा लेता है। कितने पर? अब देखो नीचे हमेशा क्रैमुल रखते हैं कॉस्ट प्राइस। अब अगर वो नौ सौ ग्राम देगा दूसरे पर्सन को तो उसके लिए तो कॉस्ट प्राइस उसका नौ सौ ही बना, सॉरी देखो वो दूसरे को अगर नौ सौ ग्राम देगा तो क्या हम ये मान लें कि इस नौ सौ ग्राम के लिए उसकी कॉस्ट प्राइस हज़ार रुपये या हज़ार ग्राम के बराबर हो जाएगी? बिल्कुल नहीं। वो जितना दे रहा है उसका गया तो उतना ही ना, नौ सौ ही ग्राम गया है तो नौ सौ ही पे ही प्रॉफिट कैलकुलेट करेंगे और इंटू का हंड्रेड, ये जीरो से जीरो कट जाएगा और सौ बाई नौ का नाइन का मतलब हो गया इलेवन और वन बाई नाइन परसेंट, यानी कि ऑप्शन थर्ड। ये सवाल देखो आपको ये गिवन है और ये आपको निकालना है, R plus one by R निकालना है। अगर R plus one by R निकालना है तो देखो इस एट are से इस आर को पहले करना होगा खत्म। तो ये कैसे खत्म कर सकते हैं हम? अगर इसे हटाना है तो सबको हम आर से डिवाइड कर देते हैं। देखो अगर सभी टर्म्स को आर से डिवाइड करेंगे, इसको भी आर से डिवाइड कर दो, इसको भी, इसको भी और इसको भी, तो यहाँ पर ये आर से स्क्वायर कट जाएगा, इस आर से ये कट जाएगा, यानी कि ओवरऑल ये एट बचेगा और ये बचेगा आर माइनस का एट और plus one by R equal to one by fourteen. अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो ये हो जाएगा आर और माइनस एट और प्लस वन बाई are की वैल्यू होगी चौदह अठे एक सौ बारह। अब इस आठ को इधर भेज दो तो ये r plus one by r की वैल्यू आ जाएगी एक सौ बीस, यानी कि ऑप्शन सी। ठीक है, अगर चैनल पे आप नए हो तो देखो जो अपना चैनल है NK maths nandu kumar, ये ज़रूर से आप सब्सक्राइब कर लो। आप कम से कम शेयर किया करो और लाइक और कमेंट तो करते नहीं हो, ऐसे ही देखते हैं कि भाई एक हज़ार व्यूज़ आ गए लेकिन लाइक इस पर तीस पर ही है, ऐसे थोड़ी काम होता है। आप बस अपना अपना फ़ायदा कब तक सोचते रहोगे बताओ? जब हम रात में इतनी गर्मी में बैठ के मेहनत कर रहे हैं आपके लिए, आप एक लाइक करके नहीं जा सकते, एक कमेंट करके नहीं जा सकते, बताइए। How selfish you all are. देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, चलो कोई नहीं। The difference between the compound interest and the simple interest on a given principal is this in two year. देखो दो साल में जो डिफरेंस बनता है सी आई और एस आई का वो कितना बन जाता है, वो बन जाता है सत्रह सौ पच्चीस रुपये। ये कह रहा है कि and the rate of interest in both cases is twenty five percent per annum and in And in the case when interest is compounded the compounded annually find the principal. अच्छा, यानी कि जो कंपाउंड इंटरेस्ट है वो एनुअली कंपाउंड किया जाता है, तो आपको बताना है प्रिंसिपल क्या है। देखो जब भी डिफरेंस वाला क्वेश्चन हो तो मैंने बोला है कि जो दो साल में डिफरेंस आता है ना, डिफरेंस फॉर, देखो मैं क्लियरली लिखता हूँ, देखो C I minus S I for two years, ये ऑलवेज किसके बराबर होता है, R square by hundred percent के, ठीक है। तो आप आर स्क्वायर यानी ये बोलो कि ये बेसिकली पच्चीस गुना में पच्चीस और बाई सौ, ठीक है, इतने की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास, सत्रह सौ पच्चीस आ गई। आप पच्चीस से इसको काट दो तो ये बोलोगे पच्चीस छके डेढ़ सौ, ठीक है, डेढ़ सौ और पच्चीस ने में दो सौ पच्चीस ये आ गया, और ये पच्चीस चौके सौ, तो वन यूनिट की वैल्यू आ गई नौ चौके छत्तीस और छः चौके चौबीस और तीन सत्ताईस, तो सौ की वैल्यू कितनी आ जाएगी, इतनी आ जाएगी। तो ये आपका आंसर होगा और ये ईजीएस्ट तरीका है सी आई और एस आई का डिफरेंस बताने के लिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन ये सिंप्लीफिकेशन का है, ए की वैल्यू बतानी है, ठीक है। देखो यहाँ पर डिवाइड है और यहाँ पे आपका ब्रैकेट्स हैं, यहाँ पे भी डिवाइड है, तो पहले ब्रैकेट से हम शुरू कर लेते हैं। आपने इतना बात तो बोर्ड मास में पढ़ा होगा सिंप्लीफिकेशन में, तो पहले हम यहाँ देखो एक बार पहले मैं लिख देता हूँ क्लियरली अगर किसी को ना दिख रहा हो। ये है seven divided by fifty four by seven minus three minus two is to three by four minus three by two, right, ये और plus a divided by four equal to zero, then what is the value of a, ये बताना है। तो पहले हम यहाँ से इसको शुरू करते हैं कि देखो ये अगर कैलकुलेट करें तो चार दूना आठ और तीन ग्यारह में से तीन जाएगा तो ये आ जाएगा आठ, ग्यारह में से छः माइनस करना होगा ना, तो ग्यारह में से छः माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा पाँच। चार दूना आठ तीन ग्यारह में से छः माइनस करोगे तो ये पाँच और बटा चार आ गया, ठीक है, और माइनस का ये तीन यहाँ पे रहेगा तो ये चार तीन बारह में से पाँच जाएगा, सात बटा चार आ गया ये, ठीक है, सात बटा चार आ गया। तो अब इनको भी इंट्रोड्यूस कर लेते हैं। ये हो गया सात तिया इक्कीस और छः सत्ताईस और बटा सात, और गुना में ये क्या होगा, सात ऊपर और चौवन नीचे, this one is fifty four not twenty four, और माइनस ये सेवन बाई फोर आ गया। अब इससे ये दो बार में कट जाएगा और इससे ये कट ही गया, तो वन बाई टू और माइनस सेवन बाई फोर आ गया, ठीक है। तो ये ओवरऑल कितना हो जाएगा, इसको आप फोर बाई फोर कह सकते हो, तो ये माइनस थ्री बाई फोर बन गया आपका। तो यहाँ पर अब लेके आ जाओ, प्लस के इधर की जो वैल्यू थी ये हो गई थी माइनस थ्री बाई फोर और plus a by four is equal to zero है, तो ए बाई फोर की वैल्यू कितनी आ गई, थ्री बाई फोर, फोर से फोर कट जाएगा तो ए की वैल्यू थ्री आ गई, लेकिन आंसर में तो फाइव है। फिर से चेक कर लें इसको, आ, देख लेते हैं, कोई नहीं, सात या इक्कीस और छः सत्ताईस बटा सात और ये सात बटा चौवन, सत्ताईस दूना चौवन, सात से सात कट गया तो ये वन बाई टू आया था। अच्छा अच्छा देखो यहाँ पर गलत हो गया ना, बेसिकली यहाँ पे मिस्टेक है, ठीक है, ये वन बाई टू आ रहा था, तो अगर ये वन बाई टू था तो ये टू बाई फोर बनता ना, जब टू से मल्टीप्लाई करते तो ये माइनस फाइव बाई फोर आता, और अगर ये माइनस फाइव बाई फोर आता तो ये वहाँ माइनस फाइव आता, ये फाइव आता और ये फाइव आता, तो अपना आंसर फाइव होगा। ओके चलिए अगला क्वेश्चन आपके पास ये है कि देखो आठ छः और इसके दीवार के निर्माण के लिए इस टाइप की ईंटें इस्तेमाल करनी है, तो आपको बताना है कि कितनी ईंटें चाहिए, नंबर ऑफ ईंट बताना है आपको, नंबर ऑफ ब्रिक्स। तो आप क्या करोगे, वॉल्यूम को डिवाइड कर दोगे, ठीक है। आप देखो इसकी वॉल्यूम कितनी थी, तो आप बोलोगे ऐसे लिख लो कि यह है आठ इंटू छः और इंटू दो सौ sorry twenty two point five, ये सेंटीमीटर है तो इसको हम आ, चलो सेंटीमीटर में ही रहने देते हैं, ठीक है। अब देखो इसको भी सेंटीमीटर में चेंज करना है तो सौ से मल्टीप्लाई कर दो, इस छः को भी सेंटीमीटर में चेंज करना है फिर से सौ से मल्टीप्लाई कर दो और डिवाइड कर दो इससे। नंबर ऑफ ब्रिक्स हम ऐसे ही निकालते हैं ना, ये पच्चीस है, एक ब्रिक के वॉल्यूम से आप मल्टीप्लाई कर दो और इंटू सिक्स, बस आप काट पीट कर लो यहाँ से। आप ये पॉइंट हटाओगे ऊपर एक बार और सौ लगेगा और कुछ नहीं, इस पॉइंट को हटाओगे तो एक जीरो कट जाएगा, ठीक है। अब देखो आप काट लो, पच्चीस से ये कितनी बार में कट जाएगा, नौ बार में, और नौ से ये कट जाएगा कितनी बार में, नौ से काटोगे तो नौ एक बार में, दो और दो नौ दूना अट्ठारह और नौ पंजे पैंतालीस, ये कट गया, ठीक है। बाकी आप इस छः से इस छः को काट दो, कोई दिक्कत नहीं है। और भी काट लेते हैं, देखो ये पाँच से पच्चीस बार में कट जाएगा, ये चार से कट जाएगा, और इस पाँच से ये कट जाएगा कितनी बार में, बीस पच्चीस सौ, तो बीस चौके अस्सी, क्या क्या बच रहा है देखो यहाँ पे आठ बच रहा है, यहाँ पे चार बच रहा है और यहाँ पे बीस बच रहा है, और भी कुछ बच रहा है, एक जीरो यहाँ पे बच रहा है, तो बीस चौके अस्सी और आठ अट्ठे चौंसठ, ये चौंसठ सौ आ गया, ठीक है, यानी कि ये आंसर होगा। चलिए अगला सवाल देखिए, कह रहा है कि एक कस्बे की जनसंख्या है अस्सी हज़ार, इसमें आठ परसेंट की कमी होती है पहले साल, दूसरे वर्ष पाँच परसेंट वृद्धि होती है, तो लास्ट में कितना बन जाएगा। तो आप लिख लो अस्सी हज़ार, आठ परसेंट कमी होगा तो नाइन्टी टू परसेंट रह जाएगा और पाँच परसेंट बढ़ेगा तो ये कितना बन जाएगा, पाँच परसेंट का मतलब वन बाई ट्वेंटी होता है, तो ये ट्वेंटी वन बाई ट्वेंटी बन जाएगा जब पाँच परसेंट बढ़ेगा तो, ठीक है। अब इसको काट लो आप, आप अगर काटते हो तो दो और एक तीन जीरो से इसका तीन जीरो कट जाएगा और दो से एक कट जाएगा कितनी बार में, चालीस बार में, ठीक है। अब इनको आपको मल्टीप्लाई करना है तो ये कितना आएगा, यूनिट डिजिट पर काम कर लें हम। देखो ये जीरो तो आपका रहेगा ही रहेगा, एक जीरो, और बाकी आप करोगे चार दूना आठ और आठ एकम आठ, यानी कि लास्ट में एट जीरो आएगा, तो ये आंसर होगा, क्योंकि बाकी किसी के लास्ट में एट जीरो है ही नहीं। अब ये आपको दिया गया है, देखो ऐसा मैंने कई बार बता रखा है कि जब भी प्रोडक्ट गिवन हो, क्या लिखा है मैं बता देता हूँ, this is to ए और plus five B is equal to twelve and A B equal to three, we have to find four A square plus twenty five B square. अब देखो हम प्रोडक्ट से यहाँ पर ले सकते हैं कि ए बी हम कैसे ला सकते हैं थ्री, तो आप बोलोगे थ्री इंटू वन से। तो अब इसमें एक काम कर लो, कुछ बात बनेगा? मुझे नहीं लगता है कि बनेगा। तीन दूना छः पाँच ग्यारह, ये ग्यारह ही बन के रह गया। चलो कोई बात नहीं, हम फॉर्मूला यहाँ पे पुट कर देते हैं। देखो फॉर्मूला कैसे पुट करोगे, यहाँ स्क्वायर की ज़रूरत है तो इसको स्क्वायर कर दो। अगर आप इसका होल स्क्वायर करोगे तो ये बनेगा फोर ए स्क्वायर प्लस पाँच का स्क्वायर पच्चीस b square plus two a b, यानी कि पाँच दूना दस और दस दूना बीस और ए बी इक्वल टू बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस। अब ए बी की जगह पे ये थ्री पुट कर दें हम, तो ये बोलोगे ये वैल्यू तो हमें निकालना ही है, मैं एक्स लिख देता हूँ और ट्वेंटी और ए बी की जगह पे आप रख लोगे तीन और इक्वल टू एक सौ चौवालीस, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगा एक सौ चौवालीस और माइनस बीस दिया साठ, तो ये एटी फोर आ जाएगा, यानी कि ऑप्शन फर्स्ट। ठीक है, अब आ जाते हैं डी आई के जो क्वेश्चन बचे थे उनको भी कर देता हूँ मैं, देखो ठीक है, एक मिनट रुको, यस अब I think visible होगा ये पूरी तरीके से। क्वेश्चन क्या कह रहा है देखो, आपको ये दिया गया है यहाँ पर कि दिया गया जो वृत्त आरेख है वो एक वर्ष के दौरान खेलों के किसी दर्शाता है, ये हटाओ। कह रहा है कि the country spent the same amount of money on, यानी कि ऐसी कंट्री जिसने the country, ऐसी कंट्री नहीं, कोई एक ही कंट्री का ये दिखाया गया है, ठीक है, एक ही वर्ष का है यहाँ पे लिख रखा है। तो आपको बताना है कि वो जो कंट्री है वो सेम अमाउंट कौन से दो चीज़ों पे स्पेंड कर रखी है। तो आप ऑप्शन से भी देख सकते हो कि क्या क्रिकेट और फुटबॉल पे अमाउंट सेम है। तो आप देखो क्रिकेट कितना है इसमें भाई मेरे, तो क्रिकेट ये है थर्टी परसेंट, देखो this one is cricket and this is thirty percent, ठीक है। ये हॉकी है, ये टेन परसेंट है, ये फुटबॉल है, ये फिफ्टीन परसेंट है, ये अदर्स है फोर परसेंट, ये टेनिस है सिक्स परसेंट और ये गोल्फ है टेन परसेंट और ये आपका बास्केटबॉल है, ये है ट्वेंटी फाइव परसेंट। अच्छा देखो आप ये बात देख के तो समझ गए कि टेन परसेंट दो जगह है, यहाँ भी है और यहाँ भी है, और टेन परसेंट है एक गोल्फ का और एक है हॉकी का, तो हॉकी और गोल्फ ही आंसर होगा फिर। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल ये कह रहा है कि देखो इसमें क्या कह रहा है कि the pie chart given below shown shows the monthly expenditures made by a family under different heads as percentages of the total monthly income of the family। ठीक है, if the total monthly income of the family is seventy thousand then what is the amount that is left with the family after only the food and medical expenditure for the month are made। यानी कि एक मंथ में ये कह रहा है कि केवल फैमिली पर फूड और मेडिकल का एक्सपेंडिचर हटा दिया जाए तो उसके बाद कितना बच जाएगा उसके पास, यही है। ठीक है, देखो हिंदी में भी देख सकते हो, केवल भोजन और चिकित्सा पर जो खर्च किया गया है उसको खर्च करने के बाद कितनी राशि बची है। तो देखो आप बोलोगे टोटल इनकम कितना था भाई मेरे, सत्तर हजार, इसमें से देखो मेडिकल पे कितना खर्च करता है दस परसेंट, और बाद में एक है अपने पास क्या चीज़ फूड पे, फूड पे अट्ठाईस परसेंट, तो दस और अट्ठाईस थर्टी एट परसेंट खर्च कर दिया, तो अगर थर्टी एट परसेंट खर्च कर देगा तो बचेगा कितना, हंड्रेड में से थर्टी एट माइनस कर दो, सिक्सटी टू परसेंट बच जाएगा। ये दो जीरो से दो जीरो और मल्टीप्लाई कर दो, ये देखो दो सत्ते चौदह, यानी कि लास्ट में फोर डबल जीरो आएगा, तो ये आंसर होगा, बाकी किसी के लास्ट में फोर डबल जीरो नहीं है, ठीक है। अब आ जाते हैं आज के लास्ट क्वेश्चन पर। This one is the last question for today's paper. सरकारी एजेंसियों द्वारा दो हज़ार सोलह में किए गए सागौन वृक्ष यानी कि सागवान जिसको हम लोग कहीं कहीं बोलते हैं, वो दो हज़ार सत्रह के में लगाए गए वृक्षों की संख्या से कितने प्रतिशत बढ़ी है, ठीक है, यानी कि सोलह में लगाए गए वृक्षों की तुलना में सत्रह में कितना बढ़ा है। अच्छा बताओ सोलह में सगौन कितना था, तो आप बोलोगे ये सोलह है और ये सगौन है पच्चीस हज़ार, सत्रह में ये पैंतीस हज़ार हो गया, तो कितना बढ़ गया भाई मेरे, तो आप बोलोगे दस हज़ार बढ़ गया, कितने पे, पच्चीस हज़ार पे, और इंटू का सौ, यही इंक्रीज होगा ना, तो आप बोलोगे कि ये तीन जीरो से कट गया, तीन जीरो और ये पच्चीस चौके सौ, तो चार और दस चालीस परसेंट इंक्रीज हो गया। देखो पेपर बेसिकली ये ईजी है, अभी तक ऐसा सचा टफ पेपर कोई भी नहीं मिला है जिसको हम कह सकें कि नहीं ये बहुत ज़्यादा टफ है, ठीक है। सी एच एस एल का आप ट्वेंटी ट्वेंटी का अगर पेपर देखोगे तो ट्वेंटी ट्वेंटी के कंपेरिजन में ये काफ़ी ईजी रहा है ट्वेंटी ट्वेंटी वन वाला, अभी तक जितना मैंने सॉल्व किया है। फिर आगे फर्दर देखते हैं किस टाइप के पेपर आते हैं। हालांकि अगर आपने वीडियो पूरा देखा है तो आपको बिल्कुल thank you बोलना तो बनता है, ठीक है। तो जिन लोगों ने वीडियो पूरा देखा है उनको thank you, और आप कम से कम लाइक और कमेंट करके जाएँ, ठीक है। बस इतना ही, बाय, मिलते हैं अगली वीडियो में।